To Chemistry Academy. Students, आज की वीडियो में केमिस्ट्री का एक मोस्ट Important Question पढ़ेंगे। क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि the oxidation of benzene by V two O five, कि बेंजीन के हम लोगों ने ऑक्सीडेशन करनी किसके प्रेजेंस में, V two O five vanadium pentoxide की मौजूदगी में, ठीक है, प्रेजेंस ऑफ एयर, ठीक है, V two O five in the presence of air. तो हमारे पास फाइनल प्रोडक्ट कौन सी बनेगी, मैलिक एनहाइड्राइड बनेगा, बेंजोइक एसिड बनेगा, बेंजाल्डिहाइड बनेगा या बेंजोइक एनहाइड्राइड बनेगा। तो आप लोगों ने ज़हन में रखना है कि जब भी हम लोग बेंजीन की ऑक्सीडेशन करवाते हैं, सॉरी ऑक्सीडेशन करवाते हैं किसके साथ, वी टू ओ फाइव के साथ, यहाँ पे आप रिएक्शन देख सकते हैं, ठीक है। ये हमारे पास क्या है, बेंजीन रिंग है, इसकी हम लोगों ने ऑक्सीडेशन कराई किसके साथ, ऑक्सीजन के साथ, in the presence of V two O five. तो हमारे पास जो पहली प्रोडक्ट बनती है वो बनती है मैलिक एसिड, ठीक है, in the presence of heat होता है, ठीक है, तो हीट की मौजूदगी में क्या होता है, यहाँ से वाटर का एक मॉलिक्यूल रिमूव हो जाता है, जिसकी वजह से बाकी जो प्रोडक्ट बचती है वो होती है हमारे पास मैलिक एनहाइड्राइड। पहले बनता है मैलिक एसिड बनता है और उसके बाद क्या बनता है, मैलिक एनहाइड्राइड। मैलिक एनहाइड्राइड क्यों बनता है, क्योंकि क्वेश्चन में ये पूछा गया in the presence of air, ठीक है, ऑक्सीजन के सॉरी एयर की मौजूदगी में ये वाला रिएक्शन करवाना है, तो क्या होगा, उसकी मौजूदगी में यहाँ से वाटर का मॉलिक्यूल रिमूव हो जाएगा मैलिक एसिड में से, तो बाकी जो प्रोडक्ट बचेगी वो बचेगी हमारे पास मैलिक एनहाइड्राइड। तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पे जो फोर ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से पहला ऑप्शन जो है ना ए ऑप्शन मैलिक एनहाइड्राइड, ये वाला ऑप्शन करेक्ट है। उम्मीद है कि सारे बच्चों को वीडियो अच्छी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरा चैनल Chemistry Academy सब्सक्राइब कर दें।